हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके YouTube channel Siddharth online coaching में। दोस्तों, हम लोग पढ़ रहे हैं बीएससी सेकेंड ईयर के लिए फिजिकल Optics एंड लेजर का third unit polarisation of light. Polarisation में अभी हम लोग पढ़ चुके हैं कि अनपोलराइज्ड लाइट को या ऑर्डिनरी लाइट को पोलराइज्ड लाइट में कैसे बदलते हैं, तो उसके लिए दो मेथड पढ़ चुके हैं, रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन। तो इन दोनों के बाद आज हमें पढ़ना है Double Refraction या Birefringence या फिर डबल refracting crystal. तो इसे पढ़ने के लिए अब तक हम लोग जो बात कर रहे हैं उसमें ये है कि अब तक जो हम लोग पढ़े हैं वो पढ़ा गया है रिफ्रैक्शन जो है। तो रिफ्रैक्शन में क्या होता है, रिफ्रैक्शन अगर मान लिया गया ये कोई ग्लास ले लिया गया, लाइट इस पे इंसिडेंट हो रही है, लाइट इंसिडेंट हो रही है, तो लाइट जब इंसिडेंट हो रही है, ये बना लिया गया नॉर्मल, ये हो गया इंसिडेंस एंगल आई। जब लाइट इंसिडेंट होती है इस पे, तो जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है लाइट, तो यहाँ से हो जाती है रिफ्रैक्ट, तो लाइट ये हो गई रिफ्रैक्ट। तो इस मीडियम को कहा जाता है आइसोट्रॉपिक मीडियम। क्या कहा जाता है? Isotropic medium, isotropic medium. इसके लिए क्या रहेगा? Properties remain same in all directions. Isotropic medium के लिए क्या होगा? Property remain same in all direction. और दूसरा, जो रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट होगा वो किस डायरेक्शन में होगा? केवल एक डायरेक्शन में, मतलब refraction of light takes place only in one direction. तो इसके लिए प्रॉपर्टी जो है वो सेम रहेगी और जो रिफ्रैक्शन होगा वो क्या होगा? Only in one direction. तो यहाँ जब लाइट इंसिडेंट हुई, ये रिफ्रैक्ट हुई, एक डायरेक्शन में हो रहा है। अब जो है दूसरा मीडियम जो आता है वो आता है एनआइसोट्रॉपिक मीडियम। एनआइसोट्रॉपिक मीडियम की अगर बात करें तो इसमें क्या होगा, जो प्रॉपर्टी है वो सेम नहीं रहेगी। ठीक इसका उल्टा, जो प्रॉपर्टी है इसके लिए वो इसमें सेम होती थी आइसोट्रॉपिक मीडियम में, एनआइसोट्रॉपिक मीडियम में क्या होगा कि जो प्रॉपर्टी है वो सेम नहीं रहेगी। और दूसरा, जब आइसोट्रॉपिक मीडियम था तो इसमें जो लाइट रिफ्रैक्ट हो रही थी वो एक ही डायरेक्शन में रिफ्रैक्ट हो रही थी, लेकिन एनआइसोट्रॉपिक मीडियम में लाइट क्या होगा, जो रिफ्रैक्ट होगी वो दो डायरेक्शन में, टू डायरेक्शंस में रिफ्रैक्ट होगी। इसी को कहा, इसी आइसो एनआइसोट्रॉपिक मीडियम में ही जैसे लिया जाता है Calcite Crystal. तो एनआइसोट्रॉपिक मीडियम का ही एग्जांपल है Calcite Crystal, और यही क्रिस्टल है जो शो करेगा हमें Double Refraction, क्योंकि लाइट जो है दो डायरेक्शन में रिफ्रैक्ट हो रही है, और लाइट जब दो डायरेक्शन में रिफ्रैक्ट हो रही है, यही फिनोमिना कहा जाता है Double Refraction. जैसे इस टाइप से ये कोई ग्लास प्लेट ले लिया गया, या फिर ग्लास प्लेट इसमें क्या रहेगा, इसमें रहेगा Calcite Crystal, ये क्रिस्टल ले लिया गया।
अब इस क्रिस्टल पे जब ये बना लिया गया नॉर्मल और जब इस पे अनपोलराइज्ड लाइट इंसिडेंट होगी तो अब तक जो लाइट थी वो एक डायरेक्शन में ही रिफ्रैक्ट हो रही थी, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, लाइट जो है ये नॉर्मल हो गया, ये लाइट रिफ्रैक्ट हो गई और ये क्या हुआ, लाइट दो डायरेक्शन में रिफ्रैक्ट हो गई। तो जब दो डायरेक्शन में रिफ्रैक्ट हो गई लाइट और दोनों जो लाइट मिल रही है हमें, वो मिल रही है plane polarised light, plane polarised light. तो जब अनपोलराइज्ड लाइट किसी स्पेसिफिक क्रिस्टल पे गिरती है, इंसिडेंट होती है, तो वहां से वो दो डायरेक्शन में रिफ्रैक्ट हो जाती है। यही प्रोसेस कहलाता है Double Refraction. और जो भी ये, जो भी मटेरियल, जो भी क्रिस्टल्स ऐसा फिनोमिना शो करते हैं उन्हें कहा जाता है Double Refracting crystals. और इसे सबसे पहले देखा था, सबसे पहले इसका डिस्कवर किया था 1669 में Erasmus Bartho Lines ने। तो इसमें क्या हुआ, जब अनपोलराइज्ड लाइट इस पे इंसिडेंट हो रही थी तो दो डायरेक्शन में रिफ्रैक्ट हो गई। यही फिनोमिना कहलाता है Double Refraction, जिसे लिख भी दिया गया, हेडिंग लिखेंगे Double Refraction या Double Refracting crystal या Birefringence, और इसे लिखा जाएगा when a beam of unpolarised light incident on a calcite और क्वार्ट्ज क्रिस्टल। तो कैल्साइट या क्वार्ट्ज क्रिस्टल पर जब अनपोलराइज्ड लाइट इंसिडेंट होती है तो there are two refracted beam in place of usually one. तो अब तक जो था वो एक ही डायरेक्शन में लाइट रिफ्रैक्ट होती थी, लेकिन यहाँ क्या है, there are two refracted beams, तो दो बीम्स में लाइट रिफ्रैक्ट हो जा रही है। जबकि ग्लास के केस में, कांच के केस में अब तक हम लोग पढ़ें कि लाइट जो है एक ही डायरेक्शन में रिफ्रैक्ट हो रही थी, लेकिन यहाँ पे दो डायरेक्शन में अगर बीम रिफ्रैक्ट हो जा रही है तो इसी को कहा जाता है Double Refraction. और such crystals are said to be double refracting crystals and phenomena is called double refraction. और ये जो डिस्कवर हुआ था किसके द्वारा, Erasmus Bartho Lines, और कब, 1669 में। तो Calcite Crystal को ही यूज किया जाता है Double Refracting crystal के लिए। और ये क्या होता है, ये होता है crystalline form of calcium carbonate CaCO3। इसे कहा जाता है आइसलैंड स्पार, क्योंकि आइसलैंड में ये प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए इसे आइसलैंड स्पार कहा जाता है। और इसकी प्रॉपर्टी की बात करें तो ये ट्रांसपेरेंट है और इसमें जो लाइट है वो विजिबल है, लाइट जो ट्रांसमिट होगी वो साफ-साफ दिखेगी। तो यही है पूरा Double Refracting crystal. अगर इसके टाइप्स की बात करते हैं तो जो Double Refracting crystals हैं, अभी हम लोग इसके बारे में पूरा पढ़ेंगे कि जो अनपोलराइज्ड लाइट इस पर इंसिडेंट हो रही है वो दो डायरेक्शंस में रिफ्रैक्ट हो जा रही है। अब दो डायरेक्शंस में रिफ्रैक्ट हो जा रही है तो एक को कहेंगे Ordinary Ray, दूसरे को कहेंगे Extraordinary Ray. कैसे ये फिनोमिना होता है, कैसे ये प्रोसेस होता है, ये सब हमें बातें पढ़नी है। तो उससे पहले हम लोग पढ़ रहे हैं Double Refraction. और Double Refraction के बाद अगर बात करें कि ये इनके, इसके टाइप्स के बाद, तो ये होते हैं दो टाइप के, टू टाइप। तो Double Refracting crystals कितने टाइप के होते हैं, दो टाइप के होते हैं। एक हो गया Uniaxial crystal, Uniaxial crystals और दूसरे होते हैं Biaxial crystals. तो Uniaxial crystal और Biaxial crystal ये हैं दो टाइप Double Refracting crystals के। तो पहला Uniaxial crystal. तो Uniaxial crystals क्या होते हैं, इसमें एक ऐसी एक्सिस होती है जिसके अलोंग या जिसके पैरेलल अगर लाइट उस पर इंसिडेंट होती है तो वो दो रेज में रिफ्रैक्ट नहीं हो पाती है। मतलब जो लाइट की वेलोसिटी होती है, जो दोनों लाइट जो ये स्प्लिट हो रही थी, मतलब दो रिफ्रैक्शन हो रहा था, दोनों के लिए सेम वेलोसिटी रहती है, मतलब लाइट स्प्लिट नहीं हो पाती, उन्हें कहा जाता है Uniaxial crystals. इसमें ऐसी एक डायरेक्शन होती है जिसके अलोंग अगर लाइट इंसिडेंट होती है तो वो रिफ्रैक्ट नहीं होती है, मतलब Double Refraction शो नहीं होता है, अर्थात लाइट जो है दो, दो बीम्स में स्प्लिट नहीं हो पाती है, मतलब लाइट सेम वेलोसिटी से ही ट्रेवल करती है। जब वेलोसिटी चेंज, जब मतलब ये बेंडिंग हो क्यों रहा है, क्योंकि लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो उस बीम की वेलोसिटी चेंज होने की वजह से वो रिफ्रैक्शन शो करती है। इसमें क्या होगा, जब वो एक ऐसी एक्सियल या एक ऐसा एक्सिस रहेगा जिसके अलोंग अगर लाइट इंसिडेंट होती है तो उसकी स्पीड में जब कोई चेंज ही नहीं होगा तो वो सेम स्पीड से दूसरे मीडियम में दोनों लाइट पास करेंगी, जिसकी वजह से हमें Double Refraction नहीं मिलेगा। तो Uniaxial crystals में ऐसी एक्सिस जो है वो एक रहेगी और Biaxial crystal में ऐसी एक्सिस एक्सियल जो है इसमें ऐसी एक्सिस दो रहेंगी। तो इसमें एक ऐसा लाइन होगा जिसके अलोंग अगर लाइट इंसिडेंट होती है तो वो स्प्लिट नहीं होगा, और इसमें वही चीज दो, दो जगह हैं, दो एक्सिस ऐसी हैं जहां पे लाइट अगर इंसिडेंट होगी तो वो रिफ्रैक्ट नहीं होगी। तो इसे हम पढ़ते हैं Uniaxial crystals और Biaxial crystals. तो Double Refracting crystals हम लोग समझ गए। Double Refracting crystals क्या होते हैं, जो लाइट को रिफ्रैक्ट करते हैं दो डायरेक्शंस में, वही होते हैं Double Refracting crystals. तो Double Refracting crystals के अब टाइप की बात करनी, ये होते हैं दो टाइप के, Uniaxial crystals और Biaxial crystals. तो Uniaxial crystals क्या होते हैं, तो इसमें एक ऐसा डायरेक्शन होगा, एक ऐसा एक्सिस होगा जिसे Optic axis कहा जाएगा, जिसके अलोंग अगर लाइट इंसिडेंट होती है तो जो लाइट है वो रिफ्रैक्ट के बाद, रिफ्रैक्ट होने के बाद दोनों लाइट जो है वो सेम वेलोसिटी से आगे ट्रेवल करती हैं, और सेम वेलोसिटी से आगे ट्रेवल करेंगी तो वो अलग-अलग दिखेंगी नहीं, मतलब जो लाइट है वो स्प्लिट नहीं होगी। तो ऐसी अगर एक डायरेक्शन है, ऐसी अगर एक डायरेक्शन है जिसके अलोंग लाइट इंसिडेंट होने के बाद दो बीम में स्प्लिट नहीं होती है, तो उस क्रिस्टल को कहा जाएगा Uniaxial crystals. और जिन क्रिस्टल में ऐसी दो एक्सिस होंगे, Optic axis होंगे, जिसके अलोंग लाइट इंसिडेंट होने पर वो दो बीम्स में स्प्लिट नहीं होगी, मतलब सेम वेलोसिटी से ट्रैवल करेगी। तो दो एक्सिस अगर पाई जाएंगी तो उन्हें कहा जाएगा बाई एक्सियल क्रिस्टल्स, और अगर एक एक्सिस ही उसमें रहेगी तो उन्हें कहा जाएगा Uniaxial crystals, जिसे लिख भी दिया गया कि there is one direction called the optic axis along which the two refracted rays travels with same velocity. या फिर दूसरा definition, there is a direction along which incident ray is not split into two rays. इनका एग्जाम्पल क्या है, जैसे Calcite Crystal है, क्वार्ट्ज है, टर्मलाइन क्रिस्टल एटसेट्रा। Biaxial crystals की बात करें तो there are two optic axis, फिर उसके बाद यही करना है कि there are two optic axis along which the two refracted rays travel with same velocity. या फिर दूसरा डेफिनेशन क्या है, there are two such direction along which the incident ray is not split into two rays. जैसे इसका एग्जाम्पल क्या हो गया, टोपाज और एरागोनाइट। अब हमें बात करनी है इस जो Optic axis हम लोग पढ़ रहे हैं, तो optic axis of uniaxial crystal. तो Uniaxial crystal के लिए हम लोग जो लेते हैं एग्जाम्पल वो लेते हैं कैल्साइट, और Calcite Crystal को कहा जाता है आइसलैंड स्पार। क्यों कहा जाता है? क्योंकि आइसलैंड में ही इस ये डिफरेंट मात्रा में, मतलब डिफरेंट टाइप्स में, डिफरेंट फॉर्म में आइसलैंड में ही प्रचुर मात्रा में पाया जाता है अलग अलग टाइप्स में। तो इसी को Calcite Crystal को ही Optic axis के लिए अगर लेते हैं इसे, तो इसका डायग्राम आपको दिख रहा होगा। तो Calcite Crystal और Iceland spar is found in nature in different form, जो बात हो गई। All of which can be reduced by cleavage into a rhombohedron as shown in figure, जैसा कि डायग्राम में आपको दिख रहा है। Each of the six faces of this crystal is a parallelogram having angle of 102 degree and 78 degree nearly. तो जो दिखाया गया है डायग्राम में 102 डिग्री और दूसरा दिखाया गया है 78, 78 डिग्री, तो ये नियरली है क्योंकि 102 की जगह ये जो है <clears throat> 102 की जगह ये 101 डिग्री और 55 मिनट, और दूसरा जो 78 डिग्री है वो है 78 डिग्री और 5 मिनट, मतलब 78 डिग्री एंड 5 मिनट है, जिसे नियरली 78 डिग्री कहा गया है। और दूसरा जो है वो है 101 डिग्री एंड 55 मिनट, तो लगभग लगभग ये हो गया 102 डिग्री। तो दो एंगल्स हो गए पैरेललोग्राम के, तो दोनों को क्या रखा गया, टू अपोजिट कॉर्नर्स ए और जी पर रोम्बोहेड्रन के इसे रख दिया गया। All the three angles are obtuse. These corners are known as blunt corners of the crystals.
जो ए और जी है इन्हें blunt corners of the crystal सी कहा जाएगा। A line passing through any of the blunt corners and making equal angle with the three faces which meet there is the direction of the optic axis of the crystal. Optic axis is the direction, not a line. मतलब Optic axis एक डायरेक्शन है, ऐसा कोई लाइन वाइन नहीं है, इसे केवल हम लोग एक दिशा के रूप में केवल मान लिए हैं, ये कोई लाइन इस पे ड्रॉ नहीं किया गया। तो in fact any line parallel to this line represent the optic axis. इसके अलोंग कोई भी लाइन जो इंसिडेंट होगी उसे Optic axis के अलोंग कहा जाएगा। If the rhombohedron is so cut that all of its three edges are equal, तो इन्हें ऐसा इस प्रकार से काटा जाएगा कि जो इसका जो तीनों एजेस हैं वो क्या रहेगा, इक्वल रहेगा। The line joining the opposite corners, कौन कौन से अपोजिट कॉर्नर्स, ए और जी, और any line parallel to it, मतलब इसके ए जी के जो लाइन, कोई भी लाइन जो इसके पैरेलल है, gives the direction of optic axis, उसी को Optic axis की डायरेक्शन माना जाएगा। If ray of light is incident along the optic axis, it will not split into two rays. यही कहा गया है, अगर Optic axis के अलोंग कोई भी लाइट इंसिडेंट होती है तो वो जो है दो बीम में स्प्लिट नहीं होगी, मतलब सेम वेलोसिटी से ही रिफ्रैक्शन के बाद वो ट्रैवल करेगी, मतलब वेलोसिटी उनकी सेम रहेगी। इसी को Double Refraction कहा जाता है। द, या फिर इसे लिखना होगा तो लिखेंगे thus the phenomena of double refraction is absent when light is allowed to enter the crystal along the optic axis. Hence the crystal is symmetrical about the optic axis. तो इसके लिए क्या है कि अगर Optic axis के अलोंग लाइट स्प्लिट होती है तो वेलोसिटीज जो है रिफ्रैक्टेड लाइट्स की सेम रहेंगी, अर्थात जो लाइट है वो स्प्लिट नहीं हो रही है दो बीम्स में। यही है Optic axis, और इसी के आधार पे हम लोग पढ़े Uniaxial crystal और biaxial crystals. तो Double Refraction के लिए हम लोग अब उसका पूरा फिनोमिना समझते हैं। Double Refraction होता क्या है? तो Double Refraction में जब अनपोलराइज्ड लाइट या ऑर्डिनरी लाइट इंसिडेंट होती है तो दो बीम्स में स्प्लिट हो जाती है। तो दो बीम में स्प्लिट हो जाती है, उन बीम्स को कहा जाता है एक Ordinary Ray और दूसरे को कहा जाता है Extraordinary Ray. अब इन दोनों को ही हमें समझना है जी। ऑर्डिनरी रे को कहा जाता है ओ रे और Extraordinary Ray को रिप्रेजेंट किया जाता है या शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है ई रे। तो ओ रे और दो दूसरी बीम जो मिली है हमें मिली है ई रे, और ओ को कहा जाएगा ओ रे को Ordinary Ray, Ordinary Ray, और दूसरी जो बीम है उसे कहा जाएगा Extraordinary Ray.
तो दो बीम्स हो गई, एक हो गई Ordinary Ray और दूसरी हो गई Extraordinary Ray. अब इसके लिए हम लोग बात करें तो हम लोग कैसे समझेंगे कि कौन सी बीम कौन है। तो मान लिया गया ये कोई Calcite Crystal हो गया, तो Calcite Crystal ये ले लिया गया, 102 डिग्री 78 डिग्री ये हो गया कोई Calcite Crystal. इससे हम किसी डॉट को एक देखते हैं, ये कोई एक डॉट हो गया जिसे इस Calcite Crystal से देखा जा रहा है। मान लिया गया ये इस टाइप का कोई Calcite Crystal है, तो Calcite Crystal से अगर इसे देखा जाएगा तो अब इस Calcite Crystal से देखने पे इस डॉट की जगह हमें दो डॉट दिखाई देंगे, एक डॉट यहाँ और दूसरा डॉट यहाँ। तो Calcite Crystal पे हमें क्या होगा, दो डॉट्स दिखाई देंगे, एक डॉट यहाँ और दूसरा डॉट यहाँ। मतलब जो दो बीम है इस Calcite Crystal से जो दो लाइट्स हैं वो दो बीम्स मतलब दो रेज के रूप में यहाँ पे आ रही हैं और दो इमेज यहाँ फॉर्म हो रहे हैं। अब हम कैसे पहचानेंगे कि कौन सा E-Ray की वजह से फॉर्म हुआ और दूसरा कौन सा O-ray की वजह से। तो अब जब इस Calcite Crystal को इस पर रख दिया जाए, उसके बाद इसे घुमाया जाए या तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, मान लिया गया एंटी क्लॉकवाइज इधर की ओर घुमाया जा रहा है, तो इधर की ओर घुमाया जाने पर जो इसमें से देखने पर इसके ऊपर रखने से हमें दो डॉट्स मिल रहे हैं, एक डॉट यहाँ मान लिया गया मिल रहा है और दूसरा डॉट इधर यहाँ मिल रहा है। तो दोनों इस, इस पॉइंट पे रख के अगर इस क्रिस्टल को रोटेट किया जाए इस टाइप से, तो एक डॉट तो अपने पोजीशन पे फिक्स रहता है, वहीं पे रुका हुआ रहता है, जो कि है स्टेशनरी, जिसे क्या कह लिया गया, स्टेशनरी, रुका हुआ, स्टेशनरी है। तो एक डॉट तो वहां पे रुका हुआ है और दूसरा इसके चारों ओर क्या कर रहा है, दूसरा एक डॉट है जिसे इस पूरे क्रिस्टल को रोटेट करने पर एक जो डॉट इस का इमेज है वो अपनी जगह फिक्स है, और जबकि दूसरा जो डॉट है वो जैसे जैसे क्रिस्टल को रोटेट, रोटेट किया जा रहा है वो उतनी ही दूरी पर उसके चारों ओर तरफ रोटेट कर रहा है। मतलब अगर इधर की ओर क्रिस्टल को रोटेट किया जा रहा है तो वो डॉट भी इधर की ओर रोटेट कर रहा है, और अगर इधर की ओर रोटेट कराया जा रहा है तो दूसरा डॉट भी उधर की ओर दूसरे साइड में रोटेट कर रहा है। मतलब ये बार बार अपनी पोजीशन को चेंज कर रहा है। इसे कह दिया गया मूवेबल डॉट या मूविंग या वेरी मूविंग डॉट। एक तो हो गया स्टेशनरी और दूसरा हो गया मूविंग डॉट।
तो जो स्टेशनरी है, जो स्टेशनरी है मतलब उस पे जो लाइट आ रही है वो लाइट आने की वजह से ही इमेज फॉर्म हो रहा है। दोनों इमेज जो है लाइट आके आने की वजह से ही फॉर्म हो रहा है। मतलब जिसमें जो स्टेशनरी है, जो रुका हुआ, उसमें लाइट क्या है, लाइट की डायरेक्शन जो है, मतलब लाइट की जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट है, मतलब सेम वेलोसिटी से लाइट आ रही है, तो क्रिस्टल को रोटेट करने के बाद भी उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। जो हम लोग इसे पढ़े थे सबसे शुरू में कि जब ये क्या करेंगे, लॉ ऑफ Refraction का भी फॉलो करेंगे, मतलब लॉ ऑफ Refraction भी फॉलो करेंगे, तो मतलब जो लाइट आ रही है इस पर वो किस वेलोसिटी से आ रही है, कांस्टेंट वेलोसिटी से आ रही है, जिसकी वजह से इमेज फॉर्म हो रहे हैं। तो जो इमेज स्टेशनरी है उसे कहा जाएगा ऑर्डिनरी इमेज। क्या कहा जाएगा? Ordinary image, ordinary image. और ये इमेज किन रेज की वजह से फॉर्म होगा? ये इमेज फॉर्म होगा ऑर्डिनरी रेज की वजह से। जिन रेज की वजह से ये फॉर्म होता है उन्हें कहा जाता है ऑर्डिनरी रेज। और ऑर्डिनरी रेज की जो वेलोसिटी है वो वेलोसिटी रहती है सेम, मतलब कांस्टेंट वेलोसिटी या सेम वेलोसिटी से ये ट्रेवल करती है मीडियम में, तो मतलब ये सेम वेलोसिटी से ट्रेवल कर रही हैं, तभी ये जो इमेज फॉर्म हुआ है वो अपने एक जगह पर रुका हुआ है। तो सेम वेलोसिटी से जो लाइट, मतलब ये क्रिस्टल पे जो लाइट है यहाँ पे रिफ्रैक्ट होकर सेम वेलोसिटी से ही चारों ओर से आ रही है, चाहे क्रिस्टल की पोजीशन को जहां भी रखा जाए वो सेम वेलोसिटी से ट्रेवल करते हुए आ रही है, तो वही दिखाई दे रही है, इस वजह से वो स्टेशनरी है। और स्टेशनरी को कहा गया ऑर्डिनरी इमेज। और मतलब ऑर्डिनरी इमेज जो जिस रे की वजह से, जिस स्प्लिटेड बीम की वजह से बन रहा है वो कौन सी बीम है, वो है ऑर्डिनरी बीम या फिर ऑर्डिनरी रे। अब दूसरे लाइट की बात करें, दूसरे इमेज की बात करें, तो दूसरा इमेज जब भी इसके पोजीशन में चेंज हो जा रहा है वो अपनी पोजीशन को भी चेंज कर दे रहा है। मतलब ये कौन सा इमेज है, ये मूविंग डॉट जो है या ये मूविंग इमेज है, इसे ही कहा जाएगा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इमेज। क्या कहा जाएगा इसे? इसे कहा जाएगा extraordinary image, extraordinary image. और ये किसकी वजह से फॉर्म हो रहा है? ये फॉर्म हो रहा है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेज की वजह से, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेज की वजह से। और ये मूव क्यों कर रहा है? क्योंकि अब इसके थ्रू जब लाइट के इस मतलब जब क्रिस्टल की पोजीशन चेंज कर रहे हैं तो जो इसकी वेलोसिटी है वो भी चेंज हो जा रही है। तो वेलोसिटी जब चेंज हो जा रही है तो वेलोसिटी चेंज होने की वजह से इसका पोजीशन भी चेंज हो रहा है। मतलब जो ऑर्डिनरी लाइट थी वो सेम वेलोसिटी की वजह से मिल रही है, और मतलब सेम वेलोसिटी की वजह से जो लाइट पहुंच रही थी क्रिस्टल के पोजीशन रोटेट करने पर, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वेरिएबल या चेंजेबल वेलोसिटी है, चेंजिंग वेलोसिटी, वेरिएबल वेलोसिटी जिसे कह दिया गया। तो इस कंडीशन में क्या है, वेरिएबल वेलोसिटी है, और वेरिएबल वेलोसिटी की वजह से जो हमें रे मिला है, जो इमेज मिला है वो है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इमेज, और जो रे मिला है वो है Extraordinary Ray. और अगर बात करें तो अनपोलराइज्ड लाइट जब refracting crystal पे गिरती है तो दो बीम के रूप में स्प्लिट हो जा रही है, एक Extraordinary Ray, दूसरा Ordinary Ray. तो Extraordinary Ray की अगर, और एक और बात, Ordinary Ray की बात हम लोग कर लिए, ये क्या होगा, इसमें जो इमेज फॉर्म होगा वो एक जगह स्टेशनरी रहेगा, इसमें जो वेलोसिटी रहेगी वो सेम वेलोसिटी रहेगी। वाइब्रेशंस की अगर बात करें तो जब अनपोलराइज्ड लाइट इस पे इंसिडेंट होती है तो जब बीम दो बीम्स में स्प्लिट हो जाती है तो जो Extraordinary Ray है उसके वाइब्रेशंस होते हैं पैरेलल टू द प्लेन, तो पैरेलल टू द प्लेन इसे बना लिया गया। और दूसरा, जब जो लाइट, जो Ordinary Ray है उसके वाइब्रेशंस होते हैं परपेंडिकुलर टू द प्लेन, और परपेंडिकुलर टू द प्लेन होने के साथ साथ इन्हें ये परपेंडिकुलर टू द प्लेन बना दिया गया, मतलब डॉटेड लाइन से, और इसे एरो से बना दिया गया। एरो से ई रे को रिप्रेजेंट किया गया क्योंकि इसके vibrations parallel to the plane है, और Ordinary Ray को रिप्रेजेंट किया गया किससे, Ordinary Ray को रिप्रेजेंट किया गया डॉट से क्योंकि इसके vibrations perpendicular to the plane है। अब जब उसके बाद ये मीडियम, ये जब क्रिस्टल से बाहर निकलेंगी तो दोनों बीम्स पैरेलल हो जाएंगी, पैरेलल के बाद भी इनके वाइब्रेशंस वही रहेंगे, तो ये Extraordinary Ray हो गया और ये हो गया Ordinary Ray. तो एक इसमें शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस एक और पूछा जाता है कि Ordinary Ray और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेज में डिफरेंस, तो दोनों डिफरेंस को क्लियर करके पॉइंट बाय पॉइंट लिख दे रहे हैं। तो Ordinary Ray और Extraordinary Ray को डिफ्रेंशिएट करें तो एक शॉर्ट समरी बना दी गई कि Ordinary Ray जो है वो obey the law of refraction, दूसरा velocity in crystal in same in all directions, ये भी हम लोग समझ चुके हैं, और तीसरा वाइब्रेशंस आर, Ordinary Ray की बात करें तो Ordinary Ray के लिए vibrations are perpendicular to the plane, vibrations are perpendicular to the plane, perpendicular to the plane of paper. तो वाइब्रेशंस Ordinary Ray के लिए क्या हो गए, perpendicular to the plane of paper. तीन पॉइंट्स हो गए। लॉ ऑफ refraction का पालन करेंगे, velocity of crystal is same in all directions, जिसकी वजह से वो डॉट जो है ओ रे की वजह से, यही जो डॉट स्टेशनरी है वो किसकी वजह से, ओ रे की वजह से है, और जो मूवेबल है, जो अपनी पोजीशन को बार बार चेंज कर रहा है, वो ई रे की वजह से, तो ये ई रे की वजह से, दूसरा ओ रे की वजह से। Extraordinary ray की बात करें तो extraordinary ray does not obey the law of refraction. दूसरा ट्रेवल्स इन क्रिस्टल, जो Extraordinary ray है वो क्या होगी, travels in crystal with different velocities. और तीसरा इसके वाइब्रेशंस कैसे हैं Extraordinary ray के, इसके वाइब्रेशंस हैं पैरेलल टू द प्लेन, तो इसे कह लिया गया parallel to the plane, vibrations are parallel to the plane of the paper. तो ये दोनों के बीच डिफरेंशिएट डिफरेंशिएट हो गया, दोनों के बीच का डिफरेंस हो गया कि Ordinary ray और Extraordinary रेज में डिफरेंस क्या है। अब हम लोग इसे समझते हैं और इसके लिए वेलोसिटीज फाइंड करते हैं पूरा डिफ तो Double Refraction में क्या होता है, Double Refraction में जब लाइट इंसिडेंट होता है तो वो दो बीम में स्प्लिट हो जाता है। दो बीम में स्प्लिट होने के बाद वो उस क्रिस्टल में ट्रेवल करता है और जब यहाँ से एमिट होता है तो दोनों बीम पैरेलल हो जाती हैं। दोनों बीम पैरेलल हो गई आपस में और ये इंसिडेंट लाइट के भी पैरेलल हो गई। ये हम लोग रिफ्रैक्शन में भी पढ़ चुके हैं कि इस टाइप से अगर कोई लाइट क्रिस्टल पे इंसिडेंट होती है तो ये हो गया इंसिडेंट लाइट, फिर ये रिफ्रैक्ट होती है और फिर रिफ्रैक्ट होने के बाद जब यहाँ से ये एमिट होती है तो उतना रिफ्रैक्शन फिर शो करके इंसिडेंट लाइट जो है इमर्जिंग लाइट दोनों आपस में पैरेलल हो जाती हैं, जो पाथ रिटार्डेशन में भी पढ़े हैं। तो अब उसके बाद <clears throat> यहाँ पे हम लोग अनपोलराइज लाइट को पोलराइज लाइट में बदल रहे हैं और Double refracting crystal के द्वारा। तो Double refracting crystal क्या कर रहा है, अनपोलराइज लाइट को दो बीम में स्प्लिट कर दिया, जिसके vibrations parallel to the plane है उसे कहा गया ई रे, Extraordinary ray, और जिसके vibration perpendicular to the plane है उसे कहा गया Ordinary ray. इसे पहचानने के लिए क्या करेंगे, क्रिस्टल को अगर रोटेट किया जाए तो क्रिस्टल को रोटेट करने के बाद जो अपनी जगह पे पोजीशन, अपनी फिक्स पोजीशन पे जो रे उसी पॉइंट पे मतलब बार बार अपने डायरेक्शन को चेंज नहीं कर पा रही है वो है ओ रे, और जो बार बार मूव हो जा रही है, डायरेक्शन चेंज हो जा रहा है वो है ई रे, जो अभी इससे पहले हम लोग समझ चुके। तो मान लिया गया इसके लिए एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो हो गया आई, और अगर यहाँ से देखा जाए एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन की बात करें तो angle of refraction for O ray, angle of refraction for O ray, ordinary ray की बात करें तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन अगर Ordinary ray की बात करें यहां से यहां तक, तो यहां से यहां तक मान लिया गया इसके लिए एंगल है आर वन, तो ये हो गया आर वन। फिर उसके बाद angle of refraction for E ray की बात करें अगर, तो ई रे के लिए मान लिया गया यहां से यहां तक ये आर वन था Ordinary ray के लिए, और अब ये पूरा एंगल ले लिया गया, ये पूरा एंगल हो गया are to, तो इसे ले लिया गया are to.
तो ये जो Calcite Crystal लिया गया इसका अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है तो म्यू की वैल्यू हम लोग जानते हैं। तो स्नेल्स लॉ के अकॉर्डिंग या फिर एंगल ऑफ Refraction के अकॉर्डिंग, Ordinary Refraction का जो फिनोमिना है इसके according mu is equal to होता है sine I upon sine R, sine I upon sine R. ये हो गया एंगल ऑफ इंसिडेंस, आई जहां पे एंगल ऑफ इंसिडेंस और आर जहां एंगल ऑफ Refraction. तो अब उसके बाद एक और हम लोग फॉर्मूला जानते हैं, म्यू इज इक्वल टू होता है C upon V. C upon V क्या है? तो म्यू होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसी भी मटेरियल के लिए, उसके लिए क्या है, ये होता है ratio of velocity of light in vacuum to the velocity of light in medium. तो म्यू इज इक्वल टू क्या होता है, velocity of light, velocity of light in vacuum upon velocity of light in medium. तो यहाँ पे हमें ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी के लिए बात करना है। तो म्यू अगर ऑर्डिनरी रे की बात करें म्यू ओ, तो mu O is equal to क्या हो जाएगा, यही फॉर्मूला रहेगा, ये रहेगा velocity of light in vacuum upon velocity of O. Ordinary ray की बात करें तो लिखा जाएगा वेलोसिटी ऑफ ऑर्डिनरी रे, जैसे इसे लिख दे रहे हैं mu O is equal to C upon V O होगा। म्यू ओ इज इक्वल टू क्या लिखा जा सकता है, सी अपॉन वी ओ, मतलब velocity of light in vacuum, यही रहेगा velocity of light in vacuum upon velocity of O ray. Medium की जगह यहाँ क्या लिखा जाएगा, velocity of O ray, velocity of O ray. या फिर velocity of light in vacuum क्या होता है, सी होता है, और वेलोसिटी ऑफ ओ रे को रिप्रेजेंट कर दिया गया वी ओ से। तो म्यू ओ के लिए एक्सप्रेशन हमें मिल गया सी अपॉन वी ओ, मतलब म्यू ओ क्या है, तो refractive index O ordinary ray के लिए ये हो गया velocity of light in vacuum upon ये हो गया वेलोसिटी ऑफ ऑर्डिनरी रे। ऐसे ही अगर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे के लिए बात करें तो इसे लिखा जाएगा म्यू ई, तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी के लिए म्यू ई बराबर velocity of light in vacuum upon velocity of extraordinary ray. तो velocity of light in vacuum C और वेलोसिटी ऑफ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे को लिख दिया गया वी ई। तो दो एक्सप्रेशंस हमारे पास ये हो गए। और यहाँ पे Double Refracting Crystal है, Double Refracting Crystal है, लाइट को दो बीम में स्प्लिट कर दिया, स्प्लिट होने के बाद ये पैरेलल बीम्स के रूप में बाहर इमर्ज हो गई, बाहर निकल गई। उसके लिए ऑर्डिनरी रे के लिए जो एंगल ऑफ Refraction है वो हो गया आर वन, और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे के लिए एंगल ऑफ Refraction यहाँ से पूरा ये हो गया आर टू। अगर इसके लिए स्नेल्स लॉ अप्लाई करें तो ऑर्डिनरी रे के लिए अगर बात करते हैं सबसे पहले for ordinary ray, for ordinary ray For ordinary ray. तो Ordinary Ray की अगर बात करें तो यहाँ म्यू के लिए लिखा जाएगा mu O, refractiveindexofordinaryray, mu O is equal to sine I, मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस तो वही है, तो ये हो गया sine I upon sine R, angle of refraction. तो Ordinary Ray के लिए एंगल ऑफ refraction कितना, ये है आर वन, तो ये हो गया साइन आर वन। तो Ordinary Ray के लिए एंगल ऑफ इंसिडेंस की वैल्यू आई और refraction की एंगल ऑफ refraction की वैल्यू आर वन, तो mu naught is mu sorry mu naught नहीं, mu O is equal to हो गया sine I upon sine R one, ये हो गया फॉर Ordinary Ray. अब Extraordinary Ray की बात करें, for extraordinary ray, for extraordinary ray, तो Extraordinary Ray की अगर बात करते हैं तो इसे लिखा जाएगा mu E, mu E is equal to angle of incidence वही है, आई ही है, तो ये हो गया sine I upon sine angle of refraction की बात करें तो Extraordinary Ray के लिए जो एंगल ऑफ refraction है वो है आर टू। तो हमारे पास दो एक्सप्रेशन मिल गए, एक है म्यू ओ जिसकी वैल्यू है sine I upon sine R one, और जो दूसरा मिल गया हमें वो मिल गया Extraordinary Ray के लिए mu is equal to sine I upon sine R two. तो ऊपर की वैल्यू की बात करें तो ऊपर ये जो है वैल्यू है साइन आई, इधर भी साइन आई। ये डिनोमिनेटर की बात करें अगर तो यहाँ पे है साइन आर वन और यहाँ पे है साइन आर टू, और आर वन और are to की अगर बात किया जाए तो आर वन are to में are to की वैल्यू ज़्यादा है आर वन से, R two is greater than R one. तो अगर are to की वैल्यू ज़्यादा है, मान लिया गया ये साइन थर्टी है और ये साइन सिक्सटी है, तो इसकी वैल्यू ज़्यादा है और साइन में एंगल जब बढ़ेगा तो उसका मान भी बढ़ेगा, उसकी वैल्यू भी बढ़ेगी। तो अब जब डिनोमिनेटर में वैल्यू ज़्यादा हो गई तो डिनोमिनेटर में वैल्यू ज़्यादा होने की वजह से जब इस ज़्यादा वैल्यू से इसे डिवाइड करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी कम। तो ये वैल्यू अगर ज़्यादा है, इन दोनों में कंपेयर करें तो इसकी वैल्यू कम है तो इसकी वैल्यू ज़्यादा होगी, इसकी वैल्यू पूरा ज़्यादा है तो इसकी वैल्यू क्या होगी, कम होगी। तो म्यू ई की वैल्यू, are to की वैल्यू ज़्यादा होने की वजह से म्यू ई की वैल्यू कम हो गई और आर वन की वैल्यू कम होने की वजह से म्यू ओ की वैल्यू ज़्यादा हो गई। तो यहाँ से हमें क्या मिला, mu O is greater than mu E.
क्या एक्सप्रेशन मिला, R2 is greater than R1, जिस वजह से mu O is greater than mu E, मतलब Ordinary Ray का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो Extraordinary Ray के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से यहाँ ज़्यादा हो रहा है। अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की यहाँ से बात करते हैं तो mu O is equal to A C upon V O. अगर यहाँ ये अप्लाई करें तो म्यू ओ की वैल्यू ज़्यादा है, तो म्यू ए की वैल्यू ज़्यादा है, तो यहाँ से अगर वी ओ की वैल्यू हमें चाहिए होगी तो यहाँ से वी ओ मतलब वेलोसिटी ऑफ Ordinary Ray की बात करें तो ये हो जाएगा C अपॉन म्यू नॉट। यहाँ से अगर देखें तो mu naught is equal to C upon V naught, तो वी नॉट की वैल्यू हो जाएगी सी अपॉन म्यू नॉट, और म्यू नॉट की वैल्यू, अगर म्यू नॉट की वैल्यू म्यू ई से ज़्यादा है तो म्यू ई से ज़्यादा है तो म्यू नॉट की वैल्यू अगर ज़्यादा है तो इसे अगर डिनोमिनेटर में वैल्यू ज़्यादा हो गई, इसे इस कांस्टेंट वैल्यू से फिर डिवाइड करें तो वी नॉट अगर ये वैल्यू ज़्यादा है तो इसकी वैल्यू कम होगी। इसी प्रकार से म्यू ई की वैल्यू कम है तो म्यू ई की वैल्यू यहाँ से अगर रखा जाएगा तो वी ई की वैल्यू हमें मिलेगी V is equal to C upon mu E. तो म्यू ई की वैल्यू अगर कम है तो वी की वैल्यू ज़्यादा होगी, तो म्यू नॉट की वैल्यू ज़्यादा होने की वजह से वी की वैल्यू कम हो गई और म्यू ई की वैल्यू कम होने की वजह से वी की वैल्यू ज़्यादा हो गई, तो V E is greater than V O, मतलब velocity of extraordinary ray is greater than velocity of ordinary ray. तो यहाँ से हमें क्या एक्सप्रेशन मिला, यहाँ से पूरा फाइंड करने के बाद हमें मिल रहा है कि जो Extraordinary Ray की जो वेलोसिटी है वो Ordinary Ray की वेलोसिटी। तो यहाँ से क्लियर हो गया कि जो Extraordinary Ray है उसकी वेलोसिटी ज़्यादा है, जो Ordinary Ray है उसकी वेलोसिटी कम है। जो Extraordinary Ray है वो Calcite Crystal में या Double Refracting crystal में फास्टर मूव करेगी Ordinary Ray के कंपैरिजन में। तो पूरे अगर क्रिस्टल की बात करें तो पूरे हमें बस ये बात समझनी है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो Ordinary Ray के लिए सेम रह रहा है और Extraordinary Ray के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो, वो चेंज हो जा रहा है, मतलब वेरी कर रहा है, जिसकी वजह से इसकी वेलोसिटी भी वेरी हो रही है, वेरी कर रही है। तो Ordinary Ray सामान्य प्रकार से सामान्य बिहेवियर ही शो कर रहा है, Extraordinary उससे अलग बिहेवियर शो कर रहा है। इसी आधार पे इन दोनों का नाम है O-ray और E-ray। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। Thanks for watching.